हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। तो आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो सेशन में। ये मेरा <clears throat> Animal kingdom का सेकेंड लास्ट पार्ट है, ठीक है। इससे पहले ऑलरेडी मैंने करीब करीब सात वीडियो बना के अपलोड कर रखा है, तो जिन लोगों ने भी अभी तक ये वीडियो नहीं देखा है उसको पहले देख ले, उसके बाद फिर इस वीडियो को कंटिन्यू करें। स्पेशली अगर कॉर्डेट में एम्फीबियन और रेप्टाइल्स और AVES के बारे में अगर जानना है तो कॉर्डेट से स्टार्ट करिए, ठीक है ना बच्चों। कॉर्डेट से स्टार्ट करिएगा, आगे बढ़िएगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पर्टिकुलरली इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे तीन क्लासेस के बारे में। एक क्लास है AMPHIBIA, दूसरा क्लास है REPTILIA और तीसरा है AVES, that means birds के क्लासेस को हम लोग यहाँ पे पढ़ना है बच्चों, ठीक है। तो एक एक करके पढ़ते हैं, बट पढ़ने से पहले एक बार जस्ट मैं क्विक रिवीजन करवा दूं आप लोगों को कि हम लोग ये जो तीन ग्रुप है पढ़ के आ रहे हैं, ये है क्या एग्जैक्टली, ठीक है। तो इसको स्टार्ट करते हैं बच्चों कॉर्डेट के क्लासिफिकेशन से। तो कॉर्डेट जो फाइलम है इसको हम लोगों ने तीन सब फाइल में बांटा था, ठीक है, तीन सब फाइलम में बांटा था। इसमें से दो सब फाइलम्स था, एक था आपका यूरोकॉर्डाटा, एक था सिफिलोकॉर्डाटा और तीसरा एक वर्टिब्राटा या इसी को क्रेनियाटा कहते थे। तो यहाँ वर्टिब्रेट से स्टार्ट करते हैं। वर्टिब्रेट इसको डिवाइड किया गया था on the basis of jaw, Agnatha और नाथोस्टोमेटास, ठीक है। तो नाथोस्टोमेटा इसमें जॉस प्रेजेंट होता है, ठीक है। फर्दर इस नाथोस्टोमेटा डिविजन्स को हम लोग क्या करते हैं, दो सुपर क्लास में बांट देते हैं और इसमें बेसिस क्या था, लोकोमोटरी स्ट्रक्चर। अगर लोकोमोटरी स्ट्रक्चर फिन्स है तो पाइसेस, जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने लास्ट वीडियो में पढ़ रखा है, ठीक है। और अगर लोकोमोटरी स्ट्रक्चर है आपका टेट्रापोडा, that means limbs अगर है तो टेट्रापोडा हम लोग कहते थे। अब इस टेट्रापोडा सुपर क्लास में, ठीक है ना, यहाँ पे ती सॉरी चार क्लासेस हम लोगों को पढ़ना है, क्लास AMPHIBIA, रेप्टाइल्स, AVES और मैमल्स। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं कवर करने जा रहा हूँ बच्चों ये तीन क्लासेस जो है ना, AMPHIBIA, रेप्टाइल्स और AVES को। और इसके बाद जो लास्ट नंबर जो वीडियो होगा उसमें हम लोग अकेला मैमल्स को और बाकी जो कुछ बची हुई बातें हैं उनको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलो हम लोग इसमें स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे इस वीडियो में, हम लोग क्लास AMPHIBIA पढ़ेंगे बच्चों, ठीक है। AMPHIBIA, ये वर्ड्स सुनो ध्यान से, AMPHIBIA. तो AMPHIBIA में दो वर्ड्स है, एम्फी और एक वर्ड है बियास। तो एम्फी मीन्स होता है ड्यूअल और बिया मीन्स होता है लाइफ। तो that means यहाँ पे जो भी ऑर्गेनिज्म है इस ग्रुप में, इस क्लास में जितने भी एनिमल्स हैं, इन सब में क्या होता है, जो लाइफ साइकिल है वो terrestrial as well as the aquatic conditions में जाके कंप्लीट होता है, ठीक है। मतलब इनका लाइफ है ड्यूअल, एक्वेटिक भी है और प्लस टेरेस्ट्रियल्स भी है, इसलिए नाम रख दिया एम्फीबियंस। तो जो भी ऑर्गेनिज्म ड्यूअल कैरेक्टर वाले होते हैं उनको AMPHIBIA कह सकते हो, ठीक है बच्चों। अब ये देखो यहाँ पे वही बात लिखा है, ये can live in the aquatic as well as the terrestrials habitat. But इसके पीछे एक बहुत बड़ी बात है बच्चों कि why जो एम्फीबियंस है they come why not complete the sorry इसमें एक बड़ी बात यह है कि जो एम्फीबियंस है why not complete their complete life cycle on the terrestrial habitat, why they need the aquatic, या सिर्फ एक्वेटिक में ही क्यों नहीं है, टेरेस्ट्रियल पे क्यों है? तो एक्वेटिक है ये कोई बड़ी बात नहीं है, एक्वेटिक है ये भी तो फिशेस से इवॉल्व होके बना है, ठीक है, टेरेस्ट्रियल्स में भी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कुछ इन्होंने पर्टिकुलर एडाप्टेशंस करा है, जैसे लिम्ब डेवलप हो चुका है तो ये लैंड्स पे आ गए हैं, बट अभी भी रिप्रोडक्शंस के लिए एक्वेटिक लाइफ पे ये डिपेंडेंट है, समझ गए बच्चों। तो ये रहते खाते पीते जो भी एक्टिविटी वो सारा लैंड पे करते, बट रिप्रोडक्शंस के लिए ये एक्वेटिक लाइफ पे डिपेंडेंट है, ठीक है बच्चों। अब देखो यहाँ पे एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल्स लाइफ्स में दोनों में, ठीक है। तो अब ऐसा क्यों है भाई कि ये जो अपना जो सारा जो फंक्शंस है सब कुछ टेरेस्ट्रियल लाइफ में कर रहे हैं और एक्वेटिक में रिप्रोडक्शंस के लिए जा रहे हैं, तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन है, और रीजन है एमनियोटिक मेम्ब्रेन्स, ठीक है ना। पाइसेस और एम्फीबियंस ये दोनों के दोनों एन एमनियोटिक एनिमल्स हैं, इनमें एमनियन जो है वो एब्सेंट होता है, और एमनियन एब्सेंट होने की वजह से जो इनका एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है वो टेरेस्ट्रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उनका जो एम्ब्रियो डेसिकेटेड हो जाएगा, सूख जाएगा, और सूखने की वजह से तुम्हारा बच्चों जानते ही हो, ठीक है ना, वो एम्ब्रियो जो है वो मर जाएगा। That's why ये मूव कर जाता है कहाँ पे, ये एक्वेटिक लाइफ में, जहाँ पे ये अपने लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर लेता है, ठीक है बच्चों। इतनी सी छोटी सी बात है तुम्हारा। इसके बारे में, एमनियन के बारे में आप एम्ब्रियोलॉजी में डिटेल में पढ़ लेना, ठीक है, वहाँ पे और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। हालांकि पढ़ना तो ह्यूमंस का है, लेकिन आप ह्यूमन का भी पढ़ोगे तो उसको इस एमनियन से कंपेयर करके आप समझ सकते हो कि एम्फीबियंस में क्या सिचुएशन है। अब आते हैं हम लोग अदर फीचर्स के में। तो यहाँ पे most of them have the two pair of limb, क्योंकि ये टेट्रापोडा है। क्या है बच्चों, ये टेट्रापोडा है, Tetrapoda super class. Tetra means होता है चार, पोडा मीन्स होता है अपेंडेजेस या लेग्स वगैरह। बॉडी यहाँ पे डिवाइडेड होता है हेड और ट्रंक में। यहाँ पे नेक जो पार्ट है वो एब्सेंट होता है, जैसा कि यहाँ पे जो डायग्राम इसी को देख सकते हो बच्चों। यहाँ पे यहाँ पे ये जो फ्रॉग है राना, इसमें ये वाला पोर्शन हो गया हेड और नेक तो नहीं है पूरा ये बॉडी, पीछे का जितना पोर्शन बच जाता है वो सारा का सारा क्या कहलाता है, ये सारा का सारा पोर्शन ट्रंक कहलाता है, ठीक है ना। थोरेक्स वोरेक्स और ये सब चीजें कहनी नहीं है, तो ये पीछे का पूरा पोर्शन कहलाता है ट्रंक। तो बॉडी इसमें हेड और ट्रंक में डिवाइडेड होता है। टेल में भी प्रेजेंट हो सकता है और एब्सेंट भी हो सकता है, जैसे यहाँ पे टेल नहीं है, समझे। तो टेल प्रेजेंट और एब्सेंट दोनों सिचुएशंस है। जैसे तुम्हारा सालमेंडर वहाँ पे टेल प्रेजेंट होता है, बट ये फ्रॉग है इसमें आपका टेल एब्सेंट होता है, ठीक है।
नेक्स्ट जो फीचर है इसमें एम्फीबियंस का जो स्किन्स होता है वो ऑलवेज कैसा होता है, मॉइस्ट होता है तुम्हारा, हमेशा मॉइस्ट। That means इसमें ग्लैंडुलर जो भी ग्लैंड्स हैं वो इसके स्किन्स पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। हाँ, बट एक चीज ध्यान में रखना, इसके बॉडी पे किसी भी तरह का स्केल्स नहीं होता, devoid of any kind of the scales, ठीक है ना। स्केल्स यहाँ पे नहीं होता। स्केल जैसे कि बच्चों फिश में देखा था, स्केल्स हम लोगों ने पढ़ा था, मेसोडर्मल ड्राइव टिश्यूज था, वो चीज यहाँ पे नहीं होता है। और आगे इसके बाद रेप्टाइल्स पढ़ोगे तो रेप्टाइल्स पे भी यहाँ पे एपिडर्मल डेरिवेटिव स्केल्स के फॉर्म में प्रेजेंट होगा, बट यहाँ पे स्केल्स नहीं होता है। तो devoid of any kind of scales. हाँ, यहाँ पे म्यूकस ग्लैंड खूब सारा भरा हुआ रहता है कि इसके स्किन से रिस्पायरेशन होता है, तो रिस्पायरेशन के लिए यहाँ पे a aquatic environment, sorry aquatic नहीं, मॉइस्ट इन्वायरमेंट चाहिए होता है स्किन के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद है आईलिड, इसमें प्रेजेंट नहीं होता है, और आईलिड नहीं है तो इसके बेसिस पे यहाँ पे आंख जो होता है हमेशा क्या होता है, खुला हुआ रहता है, और इसके ऊपर एक लेयर होता है एक्वेटिक होने की वजह से निकटेटिंग मेम्ब्रेन्स, तो निकटेटिंग मेम्ब्रेन्स मिलता है, ठीक है बच्चों, ध्यान में रखना। आईलिड्स नहीं होता है बट निकटेटिंग मेम्ब्रेन्स होता है। Tympanum represent the air, tympanum represent the air. इसके बाद क्या है, तो इसको देखो बच्चों यहाँ पे ध्यान से <clears throat> कि एम्फीबियंस के केस में, या फिर आप मान के चलो एम्फीबियन, रेप्टाइल्स और बर्ड्स तीनों में, ठीक है ना, किसमें किसमें, amphibia plus reptiles plus birds, ठीक है ना, इन तीनों में सिर्फ इसमें middle plus inner ear present होता है। एक्सटर्नल एयर जो है ये क्या होता है बच्चों, ध्यान में रखना, ये अब्सेंट होता है, एक्सटर्नल एयर अब्सेंट। अब एक्सटर्नल एयर जब अब्सेंट ही है तो इसमें जो एयर है वो स्टार्ट होता है मिडिल एयर से, और मिडिल एयर में से से जो एक टिम्पेनिक मेम्ब्रेन होता है, एयर ड्रम जिसको बोला जाता है, वो देखो यहाँ पे दिख रहा है तुम्हारा, ये यहाँ पे दिख रहा है। तो टिम्पेनम जो होता है वही यहीं से स्टार्ट होता है एयर, तो इसलिए वजह से बोल देता है टिम्पेनम रिप्रेजेंट the air. किसमें किसमें होगा बच्चों, एक तो एम्फीबियंस हो ही गया, ठीक है, आगे रेप्टाइल्स मिल ही जाएगा, और लास्ट है बर्ड्स। जो टिम्पेनम्स के जगह पे एयर पिना वो आपको मैमल्स में मिलेगा, तो मैमेलियंस कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होता है, ठीक है बच्चों, इसको भी ध्यान में रखना। अब आ जाओ नेक्स्ट जो फीचर है वो है एलिमेंट्री कैनाल्स के बारे में। तो एलिमेंट्री कैनाल्स जो है आपका <clears throat> या हाँ एलिमेंट्री कैनाल एज यूजुअल जैसा कि होता है सब कुछ, जिसमें फेरिंग्स, माउथ, फेरिंग्स, ठीक है ना, ऑसोफेगस, स्टोमक, इंटेस्टाइन्स वगैरह सब कुछ होता है। यूरिनरी सिस्टम जो है, एक्सक्रीटरी सिस्टम यहाँ पे ठीक है, किडनी प्रेजेंट होता है, वन पेयर किडनी होता है, और बाकी जो भी स्ट्रक्चर है यूरेटर वगैरह ये सब इसमें प्रेजेंट होता है। रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट्स मतलब नॉर्मल जैसा कि रिप्रोडक्शंस के लिए Male and female reproductive structure होता है वो भी यहाँ पे होता है। हाँ, अब यहाँ पे एक स्पेशल चीज है बच्चों यहाँ पे कि एलिमेंट्री कैनाल्स का और यूनरी का और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्स का, इन सब का जो ओपनिंग है आके एक कॉमन चैम्बर में ओपन होता है और उस कॉमन चैम्बर को हम बोलते हैं कोलेका, ठीक है ना। और कोलेका जो होता है ये बाहर ओपन होता है थ्रू the कोलेकल एपर्चर्स के थ्रू, ठीक है बच्चों। कोलेकल एपर्चर एपर्चर्स के थ्रू क्या होता है बच्चों, ये बाहर जाके ओपन होता है। तो open outside through the cloacal apertures के थ्रू ये ओपन होता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट में नेक्स्ट फीचर इसमें दे रखा है आपका बच्चों यहाँ पे रिस्पायरेशंस। तो रिस्पायरेशंस के लिए फ्रॉग के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे गिल्स के थ्रू। तो जितने भी आपके एम्फीबियंस हैं तो उनके लार्वल स्टेज में सब में क्या होता है, गिल्स प्रेजेंट होता है। बट एडल्ट्स में क्या होता है तुम्हारा, लंग्स प्रेजेंट होता है। एडल्ट्स में लंग, ठीक है, और यहाँ पे जो गिल्स होता है वो डिसअपियर हो जाता है और लंग्स हो जाता है। तो स्पेशली टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स के लिए लंग्स जो होता है वो सबसे सुपीरियर माना जाता है टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स के लिए, ठीक है बच्चों। बट कुछ या मोस्ट ऑफ the जो एम्फीबियन उनमें रिस्पायरेशन जो होता है स्किन्स के थ्रू भी हो सकता है और होता है, ठीक है बच्चों। जैसे स्पेशली जब ये एम्फीबियंस हाइबरनेशंस में चले जाते हैं तो उस टाइम पे इनका मेटाबॉलिक एक्टिविटीज बहुत ही कम हो जाता है, तो उस टाइम पे इनको ऑक्सीजन की भी बहुत कम रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो गड्ढे उड्ढे या मिट्टी के नीचे चले जाते हैं तो उस टाइम पे सिर्फ स्किन से ये ब्रीथ कर रहे होते हैं, ठीक है बच्चों, स्किन से नॉर्मल ब्रीदिंग कर रहे होते हैं तुम्हारा इसमें, ठीक है। गिल्स से <clears throat> sorry lung से जो रिस्पायरेशन होता है उसको हम लोग बोलते हैं पल्मोनरी, ठीक है ना, पल्मोनरी रिस्पायरेशंस। स्किन से जो होता है उसको क्यूटेनियस रिस्पायरेशंस और गिल से होता है उसको बोलते हैं ब्रोंचियल रिस्पायरेशंस कहा जाता है। तो ये तीन तरह का रिस्पायरेशंस फ्रॉग में देखा जाता है, ठीक है। हार्ट में तीन चैम्बर होता है, दो ऑरिकल्स और एक वेंट्रिकल्स होता है। मतलब यहाँ पे इस तरह से एक ये ऑरिकल्स हो गया, दूसरा ये ऑरिकल्स हो गया और ये एक वेंट्रिकल्स होता है, ठीक है बच्चों। यहाँ से एक वेंट्रिकल्स होता है, तो यहाँ पे दो ऑरिकल्स और एक वेंट्रिकल्स। बट यहाँ पे जो हार्ट होता है इसमें सर्कुलेशन जो है वो डबल होता है। सर्कुलेशन कैसा होता है बच्चों, डबल ही होता है, डबल सर्कुलेशन होता है, डबल सर्किटेड हार्ट होता है तुम्हारा। कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, ठीक है ना, इसका बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बट जो लोग नहीं जानते कोल्ड ब्लडेड्स इनमें क्या होता है, बॉडी टेम्परेचर्स यहाँ पे फिक्स नहीं होता है, कांस्टेंट नहीं होता है, अकॉर्डिंग टू एनवायरनमेंट वो चेंज होता रहता है इसमें, ठीक है बच्चों।
उसके बाद अब आ जाओ नेक्स्ट फीचर। तो अब ये हायर एनिमल्स का फीचर है, सेक्सेस सेपरेट होता है, मतलब ये यूनिसेक्सुअल होता है, डायोसिस लाइफ होता है। फर्टिलाइजेशन फ्रॉग के केस में एक्सटर्नल होता है, ध्यान में रखना बच्चों, एक्सटर्नल होता है तुम्हारे इसमें, ठीक है। उसके बाद ये ओविपेरस होते हैं तुम्हारा, ठीक है ना, मतलब ये एग देने वाले होते हैं और इनका जो डेवलपमेंट होता है वो इनडायरेक्ट होता है। That means इसमें लार्वल स्टेज होता है और एक बहुत कॉमन लार्वा है टेडपोल लार्वा, ठीक है ना बच्चों। यहाँ पे क्या है, टेडपोल लार्वा, एक बहुत कॉमन सा नाम है टेडपोल लार्वा। तो टेडपोल लार्वा यहाँ पे प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं बच्चों जो कि NCERT से सीधे कॉपी पेस्ट किया गया है, जैसे बफो हो गया, टोड्स हो गया, राना फ्रॉग, फ्रॉग बोला, राना टिग्रीना पूरा नाम है, हाइला, ट्री फ्रॉग, सालामेंडर, ठीक है ना, एक थायोफिश जिसको लिम्बलेस एम्फीबियंस कहा जाता है। तो ये इन इन एग्जाम्पल्स को तो आपको हंड्रेड परसेंट ही देखना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट बच्चों थोड़ा सा हम लोग देखते हैं एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें। ये तो हम लोग सिलेबस में NCERT कवर कर लिया, बट कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे जो हमें जानना थोड़ा बहुत जरूरी है, ठीक है ना। क्वेश्चन ऑफ पॉइंट ऑफ व्यू से बस हम लोग एम्फीबियंस को क्या करते हैं, यहाँ पे तीन ऑर्डर में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है ना, एपोडा, यूरोडेला और एन्यूरा। इसके अलावा कोई वर्ड मत ध्यान रखना। एपोडा, एपोडा ए मीन्स होता है विदाउट अपोडा मीन्स लिम्ब, तो यहाँ पर सीधे सीधे लिम्बलेस एम्फीबियंस का ग्रुप है। एक थायोफिश, ये तो पढ़ना ही सिलेबस में ही था। यूरोडेला, यूरोडेला that means यहाँ पे टेल प्रेजेंट होता है, समझ गए। तो ये सारे जो है टेल वाले हैं। तो टेल वाले में एक तो NCERT में सालामेंडरा दिया ही है, एक और याद करो नेक्टोरस मड पवीस, ठीक है बच्चों। तो ये दो ध्यान में रख लेना, थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा भी हुआ है। नेक्स्ट उसके बाद है एनुरा। एनुरा मतलब ये जो ग्रुप है ये विदाउट टेल है। तो मान लो जैसे क्वेश्चन आया कि भाई टेललेस एम्फीबियंस, ठीक है ना, टेललेस, ये लिम्बलेस था, ध्यान रखना। टेललेस एम्फीबियंस की बात करें तो इसमें ये तीन एग्जांपल बफो, राइना और हाइला, ट्री फ्रॉक्स वगैरह को यहाँ पे कंसिडर कर लेना है। टोड हो गया बफोस, फ्रॉग हो गया राना और ट्री फ्रॉग हो गया हाइला, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग, जो क्लास है हमारा जो पढ़ना है हम लोग को वो है रेप्टाइल्स, ठीक है। रेप्टाइल्स पढ़ेंगे यहाँ पे बच्चों, ठीक है। अब आते हैं जो रेप्टाइल्स वर्ड्स है इसका मीनिंग क्या है। तो सीधा सीधा लैटिन वर्ड है रैपर या रेप्टम, that means होता है क्रीप और क्राउल, ठीक है ना, क्रीप और क्राउल्स। तो जैसे देखा होगा रैपर में लोग ऐसे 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 करते रहते हैं, तो that means वो one kind of the wrapping कहलाता है, उसी से ये भी। तो स्पेशली हमारा यहाँ पे जो मीनिंग है वो एक क्रीपिंग एंड क्राउलिंग एनिमल से रिलेटेड है। तो अभी ये जो एनिमल्स है इस रेप्टाइल्स ग्रुप है वो क्रीप और क्राउन क्यों कर रहे हैं, तो कर क्यों कर रहे हैं, तो उसका सीधा सीधा रीजंस ये है कि इसमें जो आपका लिम्स होता है वो छोटा होता है। जैसे क्रोकोडाइल्स को देख लो, या वाल लिजर्ड्स को देख लो, तो उसमें लिम्स क्या होता है, छोटा होता है। इस वजह से उसका जो मेन बॉडी जो होता है वो ग्राउंड से बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाता है। आए बच्चे समझ में, ये ज़्यादा दूर नहीं जाता है। तो ये पोर्टी पोर्शंस भी क्या होता है, ग्राउंड से ही टच में रहता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट आ जाते हैं, जो नेक्स्ट फीचर है वो आपका, इसमें जितने भी रेप्टाइल है मोस्टली क्या होता है, टेरेस्ट्रियल्स एनिमल्स होते हैं और इनका बॉडीज कवर होता है ड्राई और कॉनिफाइड स्किन से या एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट से होता है। स्क्यूट्स का स्केल्स तो देखो ये प्रोटीनियस होता है, क्रेटिन प्रोटीन्स होता है, और यहाँ पे जैसे कॉनिफाइड स्किन्स जो बोला ड्राई स्किन्स या कॉनिफाइड स्किन्स वर्ड यूज करें तो यहाँ पे भी क्रेटिन प्रोटीन्स का डिपोजिशन होता है। तो इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनते हैं। तो एपिडर्मिस का जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, जो भी सेल्स हो, क्यूबाइडल, कोलमनार या एपिथेलियल्स, स्क्वैमस जो भी हो, उस स्क्वैमस एपिथेलियम्स में धीरे धीरे केराटिन प्रोटीन डिपॉजिट होता है, जिसके वजह से वो ड्राई होता है और उस ड्राई स्किन डेड हो जाता है। तो अब उसको कॉर्निफाइड स्किन्स कहते हैं। That means जो स्किन्स होता है आउटरली वो डेड होता है। इसके अलावा स्किल्स भी हो सकता है, जैसे कि सांप आप पे देख सकते हैं, या फिर यहाँ पे भी ध्यान से देखोगे छोटे छोटे ऐसे दिख रहा होगा स्किल्स, ऐसे छोटा छोटा स्किल्स ऐसे दिख रहा होगा। ठीक है, स्क्यूट्स क्या हो गया, स्किल से थोड़ा बड़ा हो गया। तो ये चीज़ बहुत अच्छे से विजुअल हो सकता है आपका क्रोकोडाइल्स के बैक पे। ठीक है ना, क्रोकोडाइल का जो पीठ होता है उस पर छोटे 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 केराटिन्स के वो होते हैं, बड़े बड़े थोड़ा सा आउटग्रोथ होते हैं, बल्ज लाइक होता है, उसको हम लोग स्क्यूट्स कहते हैं तुम्हारा। ठीक है, एनीवे तो ध्यान में रखना इसमें। देख अब यहाँ पे जो पॉइंट डिफरेंस करने के लिए वो मैंने पहले ही डिफरेंस करवा के रखा है, जब फिश पढ़ा रहा था उसमें स्केल्स स्पेशली पढ़ा रहा था तो भी मैंने बताया था, वहाँ पे बोला भी था आप लोगों को लिख लो। ठीक है, एनीवे तो जो लोगों को ये चीज़ नहीं पता है तो थोड़ा जाके रेप्टा सॉरी थोड़ा जाके पीछे फिश में मतलब स्पाइसेस में जाके तुम लोग देख लेना, वहाँ पे दिख जाएगा आप लोगों को। पाइसिस का जो स्केल्स होता है वो डर्मल डेरिवेटिव्स है, और जो रेप्टाइल्स और बर्ड्स में जो स्केल्स होता है वो एपिडर्मल डेरिवेटिव्स होता है। ठीक है बच्चों, एपिडर्मल डेरिवेटिव्स होता है ये सब चीज़ें। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं, इसमें भी एक्सटर्नल एयर नहीं होता है और टिम्पेनम सीधे क्या करेगा, रिप्रेजेंट्स करता है एयर्स को, जैसा कि अभी बोला कि इसमें भी एक्सटर्नल एयर नहीं होता है, मिडिल और इनर एयर होता है, तो सीधे एयर जो होता है टिम्पेनम से स्टार्ट होता है। ठीक है, उसके बाद इसमें लिम्स जो है ये टू पेयर होता है, टेट्रापोडाइल है, बट स्नैक्स में क्या होता है, लिम्स और आईलिड दोनों चीजें क्या होता है, एब्सेंट्स होता है। ठीक है, हालांकि यहाँ पे भी <clears throat> कुछ कुछ रेप्टाइल्स में भी क्या होता है, <clears throat> अच्छा कुछ कुछ रेप्टाइल छोड़ो जाने तो ध्यान रखो, लिम्स और आईलिड यहाँ पे जो सांप है उनमें नहीं होता, बाकी में होता है तुम्हारा इसमें। ठीक है बच्चों, हार्ट यहाँ पे यूजुअली कैसा होता है, थ्री चैम्बर होता है, बट क्रोकोडाइलियास के केसेस में ये फोर चैम्बर हो जाता है। तो क्रोकोडाइल एक्सेप्शन होता है, फोर चैम्बर्स होता है। तो इसमें भी क्या होता है, तीन चैम्बर है, फिर भी यहाँ पे भी कैसा होगा, double circulation, that means double circuited heart present होता है, ठीक है। और अगर क्रोकोडाइल में फोर है तो भी डबल सर्किटेड ही हार्ट होता है। डबल सर्किटेड का मतलब अगर आपको डिटेल में जानना है बच्चों तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे ही body fluid and circulation chapter का मैंने बहुत सारा वीडियो बना के रखा है, तो वहाँ पे सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में डिस्कस करके रखा है, तो उसमें से जाके देख सकते हो। मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हो, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट फीचर आ जाते हैं, रेप्टाइल्स जो होता है ये कैसा होता है, पाइकिलियोथर्मिक होता है, मतलब ये भी क्या होता है, कोल्ड ब्लडेड होता है तुम्हारा, मतलब इसका भी बॉडी टेम्परेचर जो होता है अकॉर्डिंग टू एनवायरनमेंट चेंज हो सकता है। उसके बाद स्नैक एंड लिजार्ड जो है, ठीक है ना, यहाँ स्किन जो होता है वो सेडिंग होता है, सेडिंग होता है एज ए स्किन कास्ट के तौर पे रिलीज होता है। मतलब जैसे सांप नहीं होता केचुला अपना छोड़ देता है, उसी को स्किन कास्ट कहा जाता है, और छोड़ने वाले प्रोसेस को अंग्रेजी में सेडिंग कहा जाता है, या इकडाइसिस कह सकते हैं, या इवन मॉल्टिंग भी कह सकते हैं, ठीक है ना, M O U L T I N G moulting भी कह सकते हैं, या फिर इकडाइसिस भी कह सकते हो, ठीक है बच्चों। उसके अलावा सेक्सेस सेपरेट होता है, that means unisexual as usual चीजें हैं यहाँ पे, मतलब अब <clears throat> Pisces मतलब कॉर्डेट से ऑलमोस्ट कह सकते हो, सेक्सेस इसमें सब में सेपरेटेड है। हाँ, अब यहाँ पे फर्टिलाइजेशन यहाँ पे इंटरनल, इससे जस्ट पहले वाले ग्रुप में एक्सटर्नल था, क्यों? क्योंकि इसमें कॉपुलेटरी ऑर्गन डेवलप नहीं था, बट अब यहाँ से क्या हो गया, ये हायर ऑर्गेनिज्म है और प्लस इसमें क्या हो गया, कॉपुलेटरी ऑर्गन्स डेवलप हो चुका है, मतलब जिसमें क्या होता है पेनिस लाइक स्ट्रक्चर बन चुका है, जिससे ये क्या करेगा, फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में स्पर्म्स को डिपॉजिट कर देगा, ठीक है बच्चों, आई बात समझ में। नेक्स्ट आ जाओ, ये ओविपेरस होता है और डेवलपमेंट डायरेक्ट, मतलब अब कोई लार्वल स्टेज नहीं होता है, ध्यान में रखना, ओविपेरस मतलब एग लेइंग होता है, ठीक है, और डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, मतलब नो लार्वल स्टेज। अब NCERT वाला जो भी एग्जांपल्स है यहाँ पे देख लो, चेलोनियन टर्टल्स हो गया, टेस्टिडो हो गया, टॉर्टवाइज, कैमलॉन्स, ट्री लिजर्ड्स, कैलॉट्स हो गया, गार्डन लिजर्ड्स, उसके बाद क्रोकोडाइलियस में तुम्हारा एलिगेटर, ठीक है ना, एलिगेटर्स, हेमिडैक्टिलिया, वॉल लिजर्ड्स, उसके बाद पॉइजनस स्नैक्स में नाजा, कोबरा, बांगर, कराइत और वाइपर वाइपर। तो ये कुछ यहाँ पे NCERT के एग्जांपल्स है। थोड़ा सा और हम लोग इसको बच्चों डिटेल में थोड़ा देखते हैं, ठीक है। इसको फर्दर अगर हम क्लासीफाई करें तो यहाँ पे तीन चार ऑर्डर है, ठीक है, बट इसमें तीन को अच्छे से ध्यान में रखना बच्चों, ठीक है। एक तो हो गया स्क्वेमेटा जो कि लिजर्ड्स और स्नैक का ग्रुप है, ठीक है बच्चों। दूसरा जो है दूसरा जो है ये है चिलोनिया, ठीक है, मैंने बाकी सब हटा दिया। चिलोनिया ये टर्टल्स का ग्रुप है तुम्हारा इसमें, ठीक है। और एक और याद रखना क्रोकोडेलियास, जो कि क्रोकोडाइल्स, एलिगेटर और गेवियाल्स का ग्रुप है। तो तीन बस याद रख लेना तुम लोग बच्चों। ये वर्ड भी ध्यान रखना, क्रोकोडेलियास ये ऑर्डर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है ना। चिलोनिया ये भी ऑर्डर को रिप्रेजेंट करता है, और एक है आपका स्केमेटा जो कि लिजर्ड और स्नेक को रिप्रेजेंट करता था। ये ऑर्डर का है। इसमें क्या क्या एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं, इसमें क्या होता है, ये सब चीजें डिस्कस नहीं करें बच्चों, सीधे आ जाते हैं एग्जाम्पल्स में। हमें बस ये वर्ड याद रखना था, स्केमेटा, ठीक है। आई बात समझ में। जैसे मान लो कि यहाँ पे रेप्टाइल का सारा एग्जाम्पल्स दे रखा है, जैसे हेमीडैक्टिलिया दे रखा है, चेलोनिया दे रखा है, ड्रैको दे रखा है और एक दे रखा है एलिगेटर्स। तो पूछेगा कि ओड वन क्या है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कुछ तो लॉजिक लगाना पड़ेगा ना भाई कि ओड वन क्या है, तो उसमें क्रोकोडाइल्स को अलग कर देंगे क्योंकि ये सब के सब एक ऑर्डर से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है बच्चों। इसलिए यहाँ पे थोड़ा हमको याद रखना है। तो यहाँ पे हेमीडैक्टिलिया हो गया, वॉल लिजर्ड्स, हाउस घर में जो भी प्रेजेंट होता है, अगर जिसको डर लगता है तो घर में अंडा टांग देना, अंडा मतलब खोल, ठीक है, उसका जो सेल्स बच जाता है after making the omelette. Chameleons हो गया, ट्री लिजर्ड है। एक बार एम्स में क्वेश्चन आया था कि एक ट्री एक लिजर्ड है, ट्री पे बैठा हुआ है, उसका जो टेल है वो पेरीहेंसाइल्स है, कौन सा है, तो सीधा सीधा ट्री पे बैठा हुआ, NCERT में ये डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है, और अच्छे से देख लो, NCERT में ये डायग्राम दिया हुआ, ट्री पे बैठा हुआ है, ठीक है बच्चों, और इसका जो टेल है वो पेरीहेंसाइल कंडीशंस में है, ठीक है, ये देख सकते हो पेरीहेंसाइल कंडीशंस में है, ठीक है, तो वो हो जाएगा ट्री लिजर्ड्स हो जाएगा इसमें, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है ड्रैको फ्लाइंग लिजर्ड, जैसा कि नीचे यहाँ पे डायग्राम देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, लेटरल साइड से कुछ आउटग्रोथ निकला हुआ रहता है, और ये है आपका घर के अंदर वाली छिपकली, छिपकली, ये हेमिडैक्टिलिया जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो इतना ही एग्जाम्पल, इसमें तीन एग्जाम्पल याद रखना, एक एक्स्ट्रा आ गया आपका फ्लाइंग लिजर्ड्स, बस और कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ कुछ कुछ चीजें यहाँ पे और जान जाते हैं, जैसे स्टडी ऑफ लिजर्ड्स को क्या बोलते हैं, सोरोलॉजी, ठीक है, स्नैक को सर्पेंटोलॉजी आगे लिखे जाएगा इसमें, ठीक है। एक वर्ड है यहाँ पे ऑटोटॉमी, ऑटोटॉमी का मतलब होता है सेल्फ सर्जरी। तो कभी कभी घर साफ करते समय अगर जैसे हाउस लिजर्ड जो है, ठीक है, हाउस लिजर्ड और हेमिडैक्टिलिया को कहा जाता है, अगर आ जाता तो अपना पूंछ को क्या करता है, छोड़ के भाग जाता है, और उसका पूंछ ऐसे थड़पड़ाता रहता है, छटपटाता रहता है, तो हम लोग कॉन्सेंट्रेट करते हैं पूंछ के ऊपर, ठीक है ना बच्चों, आई बात समझ में। और उतने देर में भाग जाता है, तो वन ऑफ the बचने का इनके पास साधन है, ऑफेंस के डिफेंस के लिए ये करता है ऐसा, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखो लॉन्ग प्रोट्रूडेड टंग्स दिख रहा है यहाँ पे, पेरियंसाइल टेल अभी बताया, ये सब क्या है, कैमलोन्स का होता है। इसके अलावा इसमें कैमोफ्लेगिस भी होता है, मतलब ये एबल है कलर को चेंज करने के लिए, ठीक है ना, कलर को भी चेंज होता है, कैमोफ्लेगिस वगैरह शो करता है तुम्हारा, ठीक है ना।
<clears throat> पाइथन्स आगे इसमें मिल जाएगा। ये आपका अभी तो एग्जाम्पल कंप्लीट नहीं हुआ, अभी तो लिजर्ड ही देखा ना, अभी तो स्नैक्स का देखना। अजगर एक नॉन पॉइजनस स्नैक्स है जो कि NCERT में नहीं दिया, लेकिन फिर भी हम लोग को याद रखना है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट इसमें आ जाओ, पॉइजनस फेंग जो होता है स्नैक्स में, ठीक है, पॉइजनस फैंग्स जो है स्नैक्स में। अच्छा, इस स्क्वामेटास में आपका नाजा, बांगर, ठीक है ना, कोबरा, ये सब जो भी है, ये सभी एग्जाम्पल इसी में है। तो हम लोग मैं क्या बोला था इसमें, जैसे ये पॉइजनस फिंग्स जो होता है सांप का, वो मॉडिफाइड मैक्सिलरी टीथ होता है, इसको ध्यान में रखना। और उसमें जो पॉइजनस ग्लैंड्स होता है ये मॉडिफाइड स्लेवरी ग्लैंड्स होता है या पेरेटवाइट ग्लैंड्स बोल सकते हैं स्पेशली, इस पॉइंट्स को भी याद रखना है, ठीक है ना। ऑल सी स्नैक्स इसमें क्या होता है, पॉइजनस होता है, ठीक है ना। और वेनम मतलब सांप का जो जहर होता है स्पेशली कोबरा का एंड सी स्नैक्स का, ये होता है नर्वस सिस्टम्स को डैमेज करता है, मतलब अफेक्ट करता है नर्वस सिस्टम को, तो इसको बोला जाता है न्यूरोटॉक्सिन्स। और वाइपर का जो वेनम होता है ये हेमोटॉक्सिन होता है, ये क्या करेगा, आपका ब्लड सर्कुलेशन को अफेक्ट कर सकता है, मतलब सर्कुलेटरी सिस्टम्स को कर सकता है, ठीक है बच्चों। एनीवे फिर से एक बार सुन लो, मतलब सांप का जो जहर होता है दो तरह का होता है, हेमोटॉक्सिन और न्यूरोटॉक्सिन्स। न्यूरोटॉक्सिन्स नर्वस सिस्टम्स को इफेक्ट करता है, जिसमें इस अगर इस तरह का अगर टॉक्सिन्स बॉडी में घुस जाएगा, जैसे अगर कोबरा काट ले तो उसमें मरने का बहुत ज़्यादा चांस होता है, ठीक है। वाइपर्स जो है ये हेमोटॉक्सिन होता है, हेमोटॉक्सिन्स मतलब ये सर्कुलेटरी सिस्टम को अफेक्ट करता है, स्पेशली डब्ल्यू बी सी, R B C, मतलब जो भी ब्लड सेल्स है उनको ये हेमोलाइज करने लगता है, तोड़ने लगता है, ठीक है ना। तो इसमें स्पेशली जो होता है हेमोटॉक्सिन्स के केसेस में ब्लड बॉडी जो होता है वो ब्लू होने लगता है, ठीक है बच्चों। एक चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है ना, जो भी वर्ल्ड में जितने भी स्नैक्स हैं उसमें बहुत ही कम, मतलब अराउंड मान के चलो दस परसेंट ही सांप जो होते हैं वो पॉइजनस होते हैं, बाकी नाइन्टी परसेंट जो स्नैक्स होते हैं वो नॉन पॉइजनस। हालांकि ये डाटा जो मैं बोला मैं ऐसे टेंटेटिवली बोला, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं, लेकिन फिर भी मोस्ट ऑफ the जो स्नैक होता है वो नॉन पॉइजनस होता है, इतना ध्यान में रखना। तो अगर सांप काट ले तो डरने की बात नहीं है, सांप काटने से तुरंत नहीं मरने वाले हो, कम से कम दो से आठ घंटा आपके पास रहता है मरने के लिए, ठीक है। तो उतने देर में आप डॉक्टर के पास तुरंत जाइए, आप बचने का पूरा पूरा चांस है, ठीक है ना, खुद डॉक्टर बनने की जरूरत नहीं है, ठीक है बच्चों। एक ऑर्गन है जैकॉब्स ऑर्गन्स, ठीक है ना। तो जैकॉब्स ऑर्गन जो होता है ये सांप में होता है, ये प्रेजेंट होता है बकल कैविटीज में, वो भी अपर साइड्स में होता है, और ये एक तरह का स्मेल्स या ऑल्फैक्शंस के लिए होता है, डिटेक्ट करता है ऑर्डर को, स्मेल्स को, ठीक है ना, ऑल्फैक्टो रिसेप्टर। जैसे देखा होगा बार बार, जैसे सांप जो होता है वो अपना टंग्स जो होता है बाइफर्केटेड टंग्स को बाहर निकालता है, अंदर डालता है, बाहर निकालता है, अंदर डालता है। तो बाहर निकाल के क्या करता है, एनवायरनमेंट में जो भी केमिकल होता है उसको सेंस करता है, ठीक है, और फिर उसको वापस लेके चला जाता है, ठीक है बच्चों, ध्यान में रखना ये सांप नहीं है, ठीक है। एनीवे नेक्स्ट आ जाते हैं जो नेक्स्ट क्लास था आपका, ठीक है, चिलोनिया, तो ये टर्टल एंड टॉर्टोइज होता है। तो यहाँ पे टस्टिटोज एंड चिलोनिया, चिलोनिया ध्यान में रखना ये फ्रेश वाटर होता है। क्या होता है बच्चों, ये फ्रेश वाटर मतलब ये तालाब पॉन्ड वगैरह में मिलता है, और टर्टिजोज ये मेराइन होता है, समंदर में मिलता है। तो ये ये है और ये ये है बच्चों, थोड़ा देर में यहाँ चिलोनिया देखो लिखा हुआ, ये चिलोनिया और टस्टिडोज हो गया, ये ये वाला हो गया, ठीक है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है ये सब जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं, बट इतना काफ़ी हम लोगों के लिए। हाँ, अब आ जाते हैं जो कछुआ होता है, टर्टल्स होता है, उसके बैक जो होता है एक काफ़ी हार्ड कवर होता है, उसको हम बोलते हैं कैरापेस कहते हैं। क्या बोलते हैं, कैरापेस। उसी तरह से बॉटम में भी एक प्लेट होता है, उसको पेल्स्टेरॉन्स कहा जाता है, ये लिखा है पेल्स्ट्रॉन्स। और कैरापेस, कैरापेस ये भी क्रेटिन प्रोटीन्स का बना होता है, ठीक है बच्चों, क्रेटिन प्रोटीन्स का बना होता है, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट जो है इसमें क्लास है, सॉरी क्लास बोलना, ऑर्डर जो है, एक ऑर्डर जो पढ़ना हम लोग क्रोकोडेलियास। इसमें सब में देखो, इससे पहले जो भी ऑर्डर पढ़ा था उन सब में थ्री चैम्बर था, इसमें फोर चैम्बर होता है बस। अब इसमें एग्जाम्पल क्रोकोडाइलस हो गया, एलिगेटर हो गया, गेवियाल्स हो गया। इनमें अंतर बस इसका स्नाउट जो रीजन होता है देख के पहचान सकते हो, इसमें ज़्यादा मुझे कुछ नहीं बताना है। स्नाउट जो रीजन होता है उसके बेसिस पे। क्रोकोडाइल्स का क्या होता है, तो हमारा मॉडरेटली लॉन्ग्स होता है, पॉइंटेड होता है। इसमें क्या होता है, स्नाउट शॉर्ट होता है, शॉर्ट और ब्रॉडर होता है, ठीक है। और ये तो काफ़ी लंबा होता है तुम्हारे इसमें, ठीक है। कलर वलर ये सब चीज़ें हम लोगों ने याद रखना, स्नाउट से हम लोग इसको डिफरेंट कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना, ये फ्रेश वाटर होता है, गेवियाल्स जो होता है वो फ्रेश वाटर में मिलता है, ठीक है बच्चों। हाँ, एक चीज़ आगे बढ़ें उससे पहले एक चीज़ और है एम्फीबियंस के बारे में, ठीक है। एम्फीबियंस के बारे में, एम्फीबियंस जो होता है वो हंड्रेड परसेंट क्या होता है बच्चों, फ्रेश वाटर होता है, उसमें कोई भी स्पेसीज मेराइन नहीं होता है। तो जितने भी एम्फीबियंस हैं वो सबके सब फ्रेश वाटर होते हैं। ये पॉइंट भी आप एम्फीबियंस में नोट डाउन कर लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग, हम लोग का नेक्स्ट जो क्लास है वो है आपका AVES. AVES AVES मीन्स हो गया आपका, ये आपका बर्ड्स वाला जो ग्रुप है वो है। ये ट्रू फ्लाइंग एनिमल्स है। क्या है बच्चे, ट्रू फ्लाइंग एनिमल्स, ठीक है। और मैमल्स भी हैं, तो ट्रू फ्लाइंग मैमल्स भी कहना चाहो तो कह सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ये ट्रू फ्लाइंग्स होते हैं। तो इनका जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो है आपका फेदर्स, प्रेजेंस ऑफ फेदर्स। आपके एक साइंटिस्ट है हैकल्स, उन्होंने AVES को कहा था ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स, मतलब रेप्टाइल्स का जो स्केल्स है, ठीक है ना, ठीक है, ध्यान रखना, स्केल्स ये बर्ड्स में मॉडिफाइड होके फेदर बना दिया है बच्चों, ठीक है, जिससे क्या होगा, वो रेप्टाइल काफी सुंदर हो गया हैकल्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अब यहाँ पे ध्यान रखना कि जो मेन एवियंस कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो फेदर्स, ठीक है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है। बट इसमें मोस्ट ऑफ the flight तो परफॉर्म्स करते हैं, एक्सेप्ट है तुम्हारा फ्लाइटलेस बर्ड्स, ठीक है ना, जैसे ऑस्ट्रिच। तो ऑस्ट्रिच को छोड़ के या फिर अदर जो भी फ्लाइटलेस बर्ड है जैसे कीवी है, ईमू है, इनको छोड़ के बाकी सारे बर्ड्स क्या करते हैं, फ्लाइट्स परफॉर्म्स करते हैं, उड़ते हैं मतलब, ठीक है बच्चों, फ्लाइट परफॉर्म्स कर सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट फीचर हो गया बर्ड्स के लेके, ठीक है। बर्ड्स में माउथ के जो अगले पोर्शंस में यहाँ पे बिक प्रेजेंट होता है, तो ये टिथ एब्सेंट होता है, ध्यान में रखना, टिथ एब्सेंट होता है, बिक प्रेजेंट होता है। तो इंटीरियर पार्ट में बिक प्रेजेंट होने की वजह से इसका जो बॉडी होता है वो एक स्ट्रीम लाइन जैसा बन सकता है, जिससे एयर रेसिस्टेंस को ये कम करेंगे, ठीक है बच्चों। तो पहले एक बार मैं फटाफट बोल देता हूँ कि इसमें कुछ फीचर हैं जो आपका <clears throat> ए, सिर्फ बर्ड्स में फ्लाइट को लेके मॉडिफाइड हुआ है। तो नंबर वन हो गया, इसमें जो होता है फेदर्स प्रेजेंट हो गया, स्ट्रीमलाइन बॉडी हो गया, उसके बाद जो फोर लिम्स होता है वो मॉडिफाइड होके विंग्स बना लेता है, ठीक है ना। और वजन को हल्का करने के लिए इसमें न्यूमेटिफेरिक बोन होता है जिसमें एयर फिल होता है, ठीक है। लंग्स के पास एडिशनल छोटे छोटे सैक बन जाता है, एयर सैक, जिससे ये लॉन्ग टर्म तक ये ब्रीथ कर सकता है। उसके बाद इसमें ओवरी या जो भी गोनाड्स होता है वो सिंगल होता है, पेयर्ड में नहीं होता है तुम्हारा। इससे जो भी है थोड़ा बहुत बॉडी साइज क्या होगा, हल्का हो जाता है, ठीक है बच्चों। तो ये कुछ पॉइंट्स है इसमें। चलो एक एक बाकी एक एक करके हम लोग इसको डिटेल में देखते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे है, फोर लिम्स जो है मॉडिफाइड हो गया इनटू विंग्स। हाइंड लिम्स होता है, प्रेजेंट होता है, और इससे ही यहाँ पे ही स्केल्स प्रेजेंट होता है। तो presence of scales on hind limbs ये रिप्रेजेंट्स करता है कि ये भाई रेप्टाइल से इवॉल्व हुआ है, तो रेप्टाइलियन कैरेक्टर्स है तुम्हारा इसमें। अदरवाइज इसमें जो हाइंड लिम्स होता है ये walking, swimming, clasping the tree branches, ठीक है ना, रनिंग वगैरह इस समय भी क्या करता है, हेल्प करता है। जैसे ऑस्ट्रिच की बात करें तो उसमें तो फ्लाइट परफॉर्म नहीं करता है, तो ये अपने पैर से बहुत तेजी से दौड़ता है इसी हाइंड लिम्स के थ्रू। स्किन्स ड्राई होता है और स्किन्स के ऊपर किसी भी तरह का ग्लैंड्स नहीं होता है, ध्यान में रखना है। बर्ड्स के केस में स्किन्स पे किसी भी तरह का ग्लैंड्स नहीं होता है, एक्सेप्ट इसमें एक ऑयल ग्लैंड्स होता है, या इसी को हम लोग बोलते हैं प्रीनियल ग्लैंड्स कहते हैं, प्रीन ग्लैंड्स, या इसी को हम बोलते हैं यूरोफाइजल ग्लैंड्स, जो कि टेल के बेस पे प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इससे ये क्या करता है, अपने विक के हेल्प से ये पूरे बॉडी पे वाइलिंग करता रहता है, ठीक है बच्चों, पूरे बॉडी पे वाइलिंग करता रहता है। और वाइलिंग से क्या होगा, जो फेदर होता है वाइल्ड होने के बाद वो वाटर प्रूफ हो जाते हैं, जिससे वो गीला नहीं होता जल्दी। तो उनका अगर बारिश वारिश हो रहा है या पानी में भीग भी गए तो उनका वजन बढ़ता नहीं है, जो कि फ्लाइट में प्रॉब्लम कर सकता है, ठीक है।
इनका जो एंडोस्केलेटन होता है फुल्ली ऑसिफाइड होता है, मतलब बोनी स्ट्रक्चर होता है, लॉन्ग बोन इसमें प्रेजेंट होता है। बट जो भी लॉन्ग बोन है वो क्या होता है, hollow with the air cavities होता है छोटे छोटे, और इस तरह के बोन को न्यूमेटिक न्यूमेटोफेरिक बोन या न्यूमेटिक बोन्स कहा जाता है तुम्हारा, ठीक है। तो ये वन ऑफ the ये आपका एवियंस कैरेक्टर है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट जो फीचर है देखे थे इसमें, तो वार्म ब्लडेड कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो पता ही है, जैसा कि पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था, ये वार्म ब्लडेड होता है, ठीक है ना। एमाडेड एलिमेडेड मतलब they are okay, ये वार्म ब्लडेड होने that means इसका मतलब क्या होता है, होम्योथर्मिक हो गया, और ये अब एबल है to maintain the constant body temperature, ठीक है ना। अब ये इंडोथर्मिक हो चुका है, कैसा हो गया बच्चों, इंडोथर्मिक हो गया है, ठीक है। इंडोथर्मिक मतलब अब इनका बॉडी टेम्परेचर इन कंट्रोल हो सकता है, क्योंकि इसमें हाइपोथैलेमस होता है। दो ही पूरे एनिमल्स में दो ही ग्रुप है, AVES और मैमल्स, जो कि वार्म ब्लडेड है, बाकी सब कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो है बर्ड्स का, इसमें दो एडिशनल चैम्बर होता है, क्रॉप एंड गिजार्ड्स। क्रॉप होता है फूड स्टोरेज के लिए और गिजार्ड होता है फूड को मस्टिकेट करने के लिए, ठीक है। तो एडिशनल पार्ट होता है क्रॉप एंड गिजार्ड्स। तो क्रॉप क्या करेगा, फूड को स्टोर करता है, और गिजार्ड जो है क्रॉप, ये गिजार्ड जो है ये क्या करता है, उस स्टोर्ड फूड को मस्टिकेट करके फर्दर आपको भेजता है डाइजेशन के लिए। हार्ट अब यहाँ पे फोर चैम्बर्ड है, ठीक है, हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है और डबल सर्कुलेशन। अच्छा, डबल सर्कुलेशन में अभी तक दो तीन बार बोल चुका हूँ, तो वीडियो देख लेना, बट मैं एक बार ऐसे बता देता हूँ कि फोर चैम्बर्स में डबल सर्कुलेशन का मतलब इसमें एक सर्कुलेशन होता है जिसमें क्या होता है, ब्लड आपका लंग्स में जाता है, लंग्स से ब्लड प्यूरिफाई होकर फिर हार्ट में आता है, हार्ट फिर से ब्लड पंप करता है तो बॉडी में जाता है, बॉडी से वापस कहाँ जाता है। तो ये पल्मोनरी सर्कुलेशन, और जो बॉडी में जा रहा है उसको सिस्टमिक सर्कुलेशन कहते हैं। तो दो तरह का सर्कुलेशन यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। हाँ, अब जो एवियंस जो ब्लड होता है उसको रिचेस्ट ब्लड कहते हैं, मतलब इसमें जो आर बी सी का नंबर होता है कंपेरेटिव टू अदर ऑर्गेनिजम्स या एनिमल्स सबसे ज़्यादा होता है, तो रिचेस्ट ब्लड इसलिए इसको कहते हैं। रिस्पायरेशंस के लिए टेरेस्ट्रियल फॉर्म है ओनली, तो लंग्स ही होता है, और लंग्स में एडिशनल क्या होता है, एयर सेक्स प्रेजेंट होता है जो कि रिस्पायरेशन को सप्लीमेंट करता है। देखो ये हो गया ट्रैकिया, ये इस तरह से डिवाइड होके बनाया ब्रोंकियो, और ये है लंग्स का पार्ट, ऐसे मान लेते हैं, ठीक है बच्चों। तो ऐसा ही होता है, और इसमें इस तरह से छोटे छोटे और भी एयर कैविटीज प्रेजेंट होते हैं, इसी को एयर शेक कहा जाता है, ठीक है बच्चों। जो कि क्या करने जा रहे हैं यहाँ पे, रिस्पायरेशंस को सप्लीमेंट करने जा रहे हैं, ठीक है। एयर को सप्लीमेंट्स मतलब सप्लीमेंट का मतलब हो गया कि जब ये नॉर्मल बैठा रहता है इसमें एयर फिल हो जाता है, जब फ्लाइट व्लाइट फॉर्म कर रहा होता है तो इसमें से एयर आके इसमें क्या करता है, ऑक्सीजन वगैरह सप्लाई करता है। तो ये हो गया ट्रकिया, ठीक है। अब यहाँ पे एक वर्ड है सेरिंग्स, जैसे हम लोगों ने पढ़ा होगा लैरिंग्स यहाँ पे होता है ना, लैरिंग्स को वोकल वो बोला जाता है तुम्हारा वॉइस बॉक्स, ठीक है। तो ट्रैकिया जहाँ से स्टार्ट होता है ये लैरिंग्स, उसके बाद ये ट्रैकिया, फिर ट्रैकिया यहाँ पे दो कंपार्टमेंट में डिवाइड हुआ था जिसको हम लोग ब्रोंकाई और इधर लंग्स वाला जो भी पार्ट था वो था। तो बर्ड्स में यहाँ पे एक स्ट्रक्चर है सेरिंग्स प्रेजेंट होता है जो कि साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन्स होता है, ठीक है ना, स्ट्रक्चर होता है जो साउंड प्रोड्यूस करेगा तुम्हारा, बट ये ध्यान रखना ऑस्ट्रिच में ये नहीं होता है, एब्सेंट होता है। तो इस सेरिंग्स का ये जो साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन्स होता है उसका लोकेशन होता है at the junction of trachea and bronchi at the, या फिर कह सकते हो at the end of the tracheas, ठीक है। ये सेरिंग्स है, ठीक है, सेरिंग्स होता है तुम्हारा साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन्स। सेक्सेस यहाँ पे सेपरेटेड होता है, ठीक है, सेक्सेस यहाँ पे सेपरेटेड होता है, ध्यान में रखना बच्चों। फर्टिलाइजेशन जो है यहाँ पे इंटरनल होता है, फर्टिलाइजेशन कैसा होता है, इंटरनल, जैसा कि यूजुअली बात कर रहे थे हम लोग, ठीक है। सेक्सेस यहाँ पे सेपरेट है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, मतलब सेक्स ऑर्गन्स में प्रेजेंट होता है, कॉपुलेटरी ऑर्गन्स प्रेजेंट होता है, that's why they are able to deposit the sperms into the female reproductive tract, जिससे कि ये फर्टिलाइजेशन करेंगे। उसके बाद आ जाओ, ये ओवीपेरस होता है और डेवलपमेंट इसमें कैसा होता है, डायरेक्ट होता है, मतलब नो लार्वल स्टेज, एक यहाँ पे देने वाला होता है ओवीपेरस, ठीक है बच्चों। तो ये तो रहा जनरल फीचर्स। अब आते हैं इसके एग्जाम्पल्स और क्लासिफिकेशंस को थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो पहले तो मैं उन एग्जाम्पल पे फोकस करूंगा जो NCERT में दिया हुआ बच्चों, ठीक है, बाद में बाकी देख लिया जाएगा। जैसे यहाँ पे एक है क्रोवस, ठीक है ना, कौवा, क्रो, कोलंबा, पिजन्स कबूतर, ठीक है ना, स्पैरोस, ठीक है ना, पेसर्स बोला जाता है स्पैरो। उसके बाद पेस्टिकुला, पैरोट, स्टियोथियो, ओस्टिच, पैबो, पीकॉक, ठीक है ना, पीकॉक यहाँ पे बना हुआ है, ये पैरोट है, ये अभी आया नहीं है, नहीं नहीं आ गया ऑस्ट्रिच, और ये वल्चर, ये रहा वल्चर, ठीक है बच्चों, नियोफोरा, ठीक है, <clears throat> नियोफोरेंस that is vulture, तो इसको भी एग्जांपल्स को याद रखना है। और एक और है एप्टिनोडेक्टाइट्स, पेंगुइन्स, ये भी एक फ्लाइटलेस बर्ड्स है, फ्लाइटलेस बर्ड्स है, ये दो अभी फ्लाइटलेस बर्ड्स होगा। इसके अलावा एक आपको याद रखना है Gallus gallus, red jungle fowls. आप कहोगे ये तो है नहीं सिलेबस में, है बेटा सिलेबस में है, पढ़ना है ये ट्वेल्थ में का उसमें है दिया हुआ, मतलब बाकायदा डायग्राम दिया हुआ। आपका कौन सा चैप्टर है, स्ट्रेटजी फूड एनहांसमेंट वाले चैप्टर में, ठीक है, उससे दे रखा, तो वहाँ से आपको याद करना है, तो अभी देख लो, ठीक है। थोड़ा सा अब हम लोग क्या करते हैं, इसको क्लासीफाई तो नहीं करना है, कुछ एडिशनल फीचर्स इसमें से देख लेते हैं, और भी कुछ है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों, कुछ कुछ पॉइंट्स है जो कि ज़रूरत है, ठीक है ना। इन बर्ड्स जो है आपका ostrich is the largest birds माना जाता है, ठीक है। उसके बाद इंडिया का जो नेशनल बर्ड्स है वो पीकॉक होता है। और जो बर्ड्स है उनमें जो माइग्रेशन है, देखो जो जो पॉइंट बोल रहा है वही याद करना, ज़्यादा नहीं। बर्ड्स जो migration initiated by the day length affected with the endocrine glands, तो मैंने एंडोक्राइन ग्लैंड के हिसाब से ये कंट्रोल करते हैं, ठीक है। लॉन्ग डिस्टेंस में कुछ और भी चलता है बट वो नहीं है। Birds are recognise their home through the magnetic fields के थ्रू ये रिकॉग्नाइज करते हैं। उसके बाद एक बहुत अच्छा पॉइंट है तुम्हारा आर्कियोप्टेरिक्स, ठीक है ना, ये एक्सटिंक्ट बर्ड्स है, ठीक है ना। आर्कियोप्टेरिक्स जो है बच्चों, इसको हम लोग कहते हैं connecting links between the reptiles and birds. बहुत समय तक ये नहीं पता था कनेक्शंस की, इवोल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से कनेक्शन अगर हम देखें तो क्या है। बहुत बाद में जब डिस्कवरी हुआ इस आर्कियोप्टेरिक्स का तो पता चला कि भाई ये कनेक्शंस क्या है। मतलब कनेक्शन का मतलब जैसे देखो कॉर्डेट में पाइसेस आ गया, फिश मान लेते हैं, फिश से इवॉल्व होके बना एम्फीबियन जो कि लैंड्स पे आ गया था, एम्फीबियन से इवॉल्व होके बना यहाँ पे रेप्टाइल। अब रेप्टाइल से यहाँ से दो लाइन चला जाता है, एक जाएगा जिससे क्या बना बर्ड, और एक दूसरा लाइन जाता है जिससे क्या बना मैमल्स, ठीक है। तो रेप्टाइल जो है ये कॉमन है दोनों में। तो जब ये आर्कियोप्टेरिक्स जब डिस्कवर हुआ तो पता चला कि रेप्टाइल्स और बर्ड्स आपस में इंटरकनेक्टेड है और इस बर्ड्स का इस मैमल से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है बच्चों। तो मैमल से सेपरेटली, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है बच्चों, ध्यान में रखना, ठीक है। मैमल्स में जो होता है वो राइट सिस्टमिक आर्क जो होता है ये not present होता है, बर्ड्स में left systemic arch is not present. मतलब इसका उल्टा अगर मैं बोलूं तो मैमल्स में लेफ्ट सिस्टमिक आर्क होता है और बर्ड्स में राइट सिस्टमिक आर्क होता है, ठीक है बच्चों। अब ये क्या चीज है, तो ये भी चीज अगर आप बेटर होगा आप सर्कुलेटरी सिस्टम में जाके वहां पे देख लोगे तो सब मिल जाएगा, ठीक है। फिर भी मैं यहाँ पे एक बार समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है।
जैसा कि बच्चों जब भी आप हार्ट बनाते होंगे ह्यूमंस में तो उसमें आर्क जब भी बनाते होंगे, जैसे देखो थोड़ा सा ये हार्ट हो गया, तो आर्क जब भी मतलब एरोटा जब भी बनाते होंगे तो ऐसे बनाते होंगे, ठीक है। किधर गया ये ये लेफ्ट साइड में, तो ये मैमेलियन हार्ट है। बट अगर मान लो क्या हो जाए तुम्हारा, इसमें मैं चेंज कलर चेंज कर लेता हूँ, ठीक है, कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा। तो बर्ड्स के केस में क्या होता है, यही जो आर्क है वो इधर चला जाता है, किधर आ जाएगा, राइट साइड में, ये हो गया राइट। तो बर्ड में राइट सिस्टमिक आर्क होता है और मैमल्स में लेफ्ट सिस्टमिक आर्क होता है। बस ये थोड़ा इवोल्यूशन एवोल्यूशन का चक्कर है, इसको डिटेल में देखना हो तो लिंक में दे दूंगा, सर्कुलेटरी सिस्टम में दे रखा है मैंने वहाँ पे, वहाँ से देख लेना तुम लोग, और अच्छे से बहुत अच्छे से मैंने वहाँ पर एक्सप्लेन किया है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हो, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा रहा बर्ड्स के बारे में जो भी रिलेशंस था वो हम लोगों ने देख लिया यहाँ पे। Last but not the least, ये हमारा जो है तीन जो क्लासेस डिस्कस कर रहे हैं तो वो हमारा ख़त्म हो गया है। बट इतना ही नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो कुछ चीज़ें अगर मिस हो गई हो बच्चों तो आप कमेंट सेक्शन में बोल देना, तो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है, वहाँ पे, या समझा सकता हूँ उसमें, या फिर जो भी देख रहे हो मेरे वीडियो को अच्छे से, और जो भी मिसिंग है या जो मिस्टेक होगा कमेंट में कह के बता सकते हैं आप लोग मुझे, ठीक है, मुझे अच्छा लगेगा। तो चलो यहाँ पे हम लोग इस वीडियो को समाप्त करते हैं। इस वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है एम्फीबियन, रेप्टाइल्स और बर्ड्स। अब इसके बाद एक लास्ट वीडियो है जिसमें हम लोग सिर्फ मैमल्स और जो भी थोड़ा बहुत बचा कुचा चीज़ें हैं उसको हम वहाँ पर डिस्कस कर लेंगे बच्चों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। हाँ, जाने से पहले मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। मैं इस चैनल पे biology, NEET biology specially class eleven class twelve से रिलेटेड जो भी है वीडियो बनाता रहता हूँ, सिर्फ बायोलॉजी से रिलेटेड, ठीक है। तो देखते रहिए इसको, ठीक है। Stay tunes, all the best, bye.